मेरे प्रिय लोगों प्रभु इश्यु मसी के पवित्र नाम से आप सब को मेरी बदाई परमेश्वर के भहत बड़े अनुग्रह के द्वारा हर दिन पवित्र आत्मा के साथ नाम के संदेश में आपसे मुलाकात हो रही है आपके लिए प्रति दिन परमेश्वर के द्वारा देगे वचनों को आपके साथ मैं बांट रहा हूँ इसमें बहुत बड़ी खुशी है इन संदेशों को सुनने के बाद जो आशिश आपने पाया है उन्हें जरूर कमेंट सेक्शन में डालें आमें आप भी अपने टेस्टिमोनी समें भेजें परमेश्वर के नाम की महिमा होगी इससे बढ़कर दूसरों को जब शेयर कोड़े तो और अच्छी बात है आज का भाविश्वानी का वचन मैं आपको बताता हूँ दूसरे तिमोथियस की पत्त्री दूसरा धिया है छटा वचन जो घ्रहस्ट परिश्रम करता है फल का अंच पहले उसे मिलना चाहिए परमेश्वा के बच्चों जो घ्रहस्ट परिश्रम करता है जमीन में खेती करने बाले लोगों को अगर आप देखोंगे बेनी कहेंगे कि आज बहुत धूब है घरी में रह लेते हैं और कल देख लेंगे इस काम को बहुत बरसाथ हो रही है आज काम नहीं करेंगे कल आकर काम करेंगे चाहे गर्मी हो बरसाथ हो ओसपड़े या ठंड हो खेती जो करते हैं वो उस काल में लगातार काम करते रेते हैं उनको मालूम है कि ऐसा ही करना चाहिए तो प्रयास के साथ सुभे सुभे सुर्य उदे होने से पहले अपने जमीन में जाकर सुर्य उदे से दोपहर तक पहले या बाद में अपने कामों को खतम करते हैं मेरे प्रिये लोगों, कुछ लोग जो है काम खतम ना हो, तो सारा काम खतम करने के भादी घर वापिस लोटेंगे, वही प्रयास है, आज परमेश्वर कहता है, पवित्र आत्मा आपको जो है परिश्रम का फल देना चाहता है, सभी भागों में देखिए, साधारन सा एक व्यक से बहुत प्रयास करते हैं, इसलिए अच्छा स्कोर पाते हैं, राजनितिक लोग भी जो है, बहुती मुश्किल सा, बहुती गडवडी भरा हुआ, बहुती हारने वाला चैरा होगा, फिर भी उसे जो है, विजेता बनाते हैं, बहुत योजनाय बनाते हैं, प्रयास करते है पर मैं तुमसे आज कहता हूँ तुम्हारा परिश्रम कभी बेकार नहीं जाएगा उस दिन चेले अभिशेक पाकर दर कर इधर उधर जो नहीं घूम रहे थे हिम्मच से बोले तीन हजार पांथ हजार व्यक्ती उधर पाते रहे कारण उनका परिश्रम इसलिए इन दिनों में जो भी मुश्किल आप जेल रहे हो पर अभिशेक के साथ परिश्रम करो अभिशेक से भरे हुए पवित्र आत्मा के द्वारा चलाए जाओ दुनिया के साथ मत चली जाएए दुनिया की ग्यान को मत खोजिए मैं अची तरह से जानता हूँ मैं इसे खतम कर दूँगा मेरे दोस्त हैं मैं बहुत सारे लोगों को जानता हूँ वे लोगों से पूरा कर देंगे ऐसा कहकर मनुश्यों पे निर्भर मत हो जाएए पवित्र आत्मा में निर्भर होकर आत्मा में प्रवेश करके प्राथना करके इन चीजों को करिए प्रमेश्वर आपके साथ है ठीक है? प्रयास कीजिए कोशिश कीजिए तुम्हारी चीजों को प्रमेश्वर जरूर सफल करेगा आज का वचन यही है प्राथना करे प्यारे प्रभु पिता परमेश्वर आज के दिन अपने बच्चों को जो तुने वचन दिया है कि अभिशेक के साथ परिश्रम करें परिश्रम करने वाले व्यक्ति को फल का पहला अंश मिलना चाहिए उस दिन आदी कलीशिया में दिन रात सुसमचार की सेवकाई, प्रातना की सेवकाई बंधनों को बिना नमाने सेवकाई करने के कारण ही जो है आज भी हम आदी कलीशिया के बार में बात करने हैं तेरे बच्चों के लाइफ में जो भी रुकावटें आती हैं सभी प्रकार की रुकावटें आगे बढ़ने वाले कदम बन जाएं तेरे नाम से हम जय प्राप्त करें सभी प्रकार की समस्याएं का अंत हो तेरे बच्चों को हिम्मत से बांध एक नया उच्छा से भर आत्मा की अभिशेक के साथ वो करते रहें तेरी महिमा हो सभी परिश्रम के फल को आने वाले दिनों में आप देख पाओगे मेरे साथ जरूर ने बांटिए जीसस मेंट स्मिनिस्ट्री के लिए जरूर प्राथना कीजिए ठैंक यू जरूर प्राथना करें दोसरों के साथ जरूर इन संदेशों को शेर करें इश्यो मसी के नाम की महीमा हमारे साथ मिलकल करें God bless you साथ दो नो नो पांचार चैतीन चैतीन हमारा इमेल GPSRobinson at Hotmail.com और मेश्वर आपको आशिष दे